हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल Study technique में। दोस्तों, जैसा कि हम लोग btc 3rd semester का मैथ पढ़ रहे थे और जिसमें हमने काफ़ी चैप्टर को कंप्लीट कर लिया था और हम गुणनखंड पढ़ रहे थे। गुणनखंड का हमने दो वीडियो कंप्लीट कर लिया था, जिसमें आज हम आपके साथ तीसरा वीडियो डिस्कशन करेंगे और यानी तीसरा पार्ट। इसलिए गुणनखंड का हम तीसरा पार्ट आपको पढ़ाएंगे आज, जिससे कि अगर इस टाइप का क्वेश्चन, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने लिया है, अगर इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए तो छूटे ना और आप क्वेश्चन को 100% सही सही कर पाएँ। तो चलिए एक एक करके इसको पढ़ लेते हैं, जिससे कि हमारा ये भी टॉपिक क्लियर हो जाए। तो आइए देखते हैं हमारा पहले क्या है। पहला हमारा थोड़ा सा जूम कर लेते हैं दोस्तों इसको। हमारा क्या है, पहले नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है, देखिए नाइन्थ नंबर क्वेश्चन हमारा लिखा है पंद्रह एक्स की घाते चार प्लस तीन एक्स स्क्वायर माइनस अट्ठारह। दोस्तों अगर ये आपको नहीं समझ में आ रहा है तो इसके पहले आपने इसके पहले दो वीडियो और पढ़े हैं गुणनखंड के, एक फा-, पार्ट फर्स्ट है, एक पार्ट सेकंड। इसको आप जाकर देखिए, इसमें हमने बेसिक कराया है, छोटे मतलब आसान आसान क्वेश्चन कराए हैं। यहाँ से थोड़ा सा टफ क्वेश्चन करा रहे हैं, जिससे कि अगर ये इस टाइप का क्वेश्चन भी एग्जाम में आ जाए तो ना छूटे। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप पहले इन दोनों को देखिए पहले और दूसरे बा-, दूसरे, दूसरे भाग को देखिए, जिससे कि जब यहाँ से आपका क्लियर हो जाएगा तो आप इसको देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो आइए हम इसको, इसको पढ़ लेते हैं। तो हमारा क्या है यहाँ पर पंद्रह एक्स की घाते चार प्लस तीन एक्स स्क्वायर माइनस अट्ठारह का गुणनखंड करना है हमको। अब देखिए यहाँ पर क्या है, एक्स की घात चार है और एक्स की घात दो है। अभी तक तो हमने क्या पढ़ा था, एक्स क्यूब तक पढ़ लिया था, एक्स क्यूब रहेगा प्लस एक्स स्क्वायर रहेगा प्लस अगर एक्स रहेगा, इस टाइप का क्वेश्चन हमने सेकंड वाले पार्ट में पढ़ लिया था। तो अब हम इसको देख लेते हैं कैसे होगा। अब देखिए क्या है, यहाँ देखिए इसमें, इसमें भी तीन कॉमन है, इसमें भी तीन कॉमन, इसमें भी तीन कॉमन दिख रहा है, क्योंकि तीन गुणे पाँच बराबर होता है पंद्रह, तो तीन इसमें हो जाएगा और तीन यहाँ पर है और छः गुणे तीन बराबर होता है आपका अट्ठारह। यहाँ भी तीन है, देखिए यहाँ भी तीन है, यहाँ भी तीन है और इसमें तीन तो दिख ही रहा है। अब सब में से तीन अगर हम कॉमन ले लेंगे तो हमारा क्या बचेगा अं-, अंदर, पाँच एक्स घाते चार एक्स स्क्वायर माइनस छः ये बचेगा। और यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ये हमारा पाँच छः तीस, ये हम बताए थे कि इन दोनों का गुणा करते हैं, पाँच गुणे छः बराबर तीस, ये हमारा तीस यहाँ पर दिख रहा है। और अगर हम इसको तोड़ेंगे, ध्यान दीजिएगा, अगर अगर मान लीजिए हम इसको माने कि एक्स स्क्वायर वाला क्वेश्चन है प्लस एक्स प्लस कुछ करके क्वेश्चन है इस टाइप का, तो इस टाइप का क्वेश्चन देखिए हमारा ये बन रहा है। तो हम क्या करेंगे, इस टाइप का बन रहा है लेकिन हमको यहाँ प्रॉब्लम हो रही है। देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए कुछ लोग नहीं समझ आएगा, यहाँ पर, यहाँ पर एक्स स्क्वायर दिख रहा है, यहाँ पर चार घात दिख रहा है। तो क्या करेंगे, अब देखिए यहाँ पर इन दोनों का मल्टीप्लाई करने पर हमारा तीस आ जाएगा और गुणनखंड हमारा लेंगे तो जो हमारा, अ, संख्या लेंगे पाँच छः अगर संख्या ले लेंगे तो पाँच में से छः, छः में से अगर हम यहाँ देखिए दोस्तों, अगर छः में से पाँच घटाएंगे तो हमारा एक आ जाएगा, छः गुणे पाँच करेंगे तीस आ जाएगा। ये तो गुणनखंड हमारा यहाँ से समझ में आ जाएगा, लेकिन यहाँ एक्स स्क्वायर को हमको नहीं समझ में आ रहा है। तो एक्स स्क्वायर के लिए हम क्या करेंगे, इसको हम मान लेंगे, माना एक्स स्क्वायर बराबर क्या ए, माना एक्स, एक्स स्क्वायर बराबर ए मान लेंगे। अब जब ए मान लेंगे आप तो क्या करेंगे यहाँ पर, अब देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर की जगह पर ए रख देंगे तो यहाँ पर क्या होगा, एक्स की घाते चार दिया है तो हमारा क्या हो जाएगा, इसको यक्स की घाते दो और पूरे घाते दो लिख सकते हैं, और यक्स की घाते दो का मान एक, एक है तो ए स्क्वायर यहाँ पर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ए स्क्वायर हो गया, पाँच A square plus A minus छः, यहाँ तक तो आप लोग समझ गए होंगे। अभी हम इसको, इसका गुणा किया कितना था, तीस आया था, अगर तीस आया था तो हमारा गुणनखंड दो ही होगा, कौन होगा, एक छः होगा, एक छः में से अगर पाँच को घटा देंगे तो हमारा एक छः में से पाँच घटाएंगे एक आ जाएगा, और छः में पाँच का गुणा करेंगे तो तीस आ जाएगा। यहाँ देखिए हमको एक लाना है तो छः में से पाँच घटा देंगे, यहाँ देखिए छः माइनस पाँच कर देंगे ए, यहाँ तक समझ गए होंगे। अब देखिए इसके आगे, इसके आगे इस तीन को यहीं रहने देंगे, इस तीन का कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पर जो कॉमन ले लिए यहीं पर रहने देंगे। अब देखिए इस जब कोष्टक को खोलेंगे ए का गुणा हो जाएगा, ए का गुणा इन दोनों में हो जाएगा, तो हमारा हो जाएगा पाँच ए स्क्वायर प्लस छः ए माइनस पाँच ए माइनस छः, यहाँ तक समझ गए होंगे। इसके बाद हम देखिए आगे देखते हैं क्या है हमारा, इन दोनों में देखा, इन, दो, इन दोनों का क्या बना लेते हैं जोड़ा, इन दोनों का जोड़ा बनाएंगे तो हमारा इसमें ए कॉमन है, इसमें ए कॉमन है, दोनों में ए कॉमन है तो ए कॉमन ले लेंगे, हमारा हो जाएगा पाँच ए प्लस छः और माइनस एक कॉमन ले लेंगे तो हमारा हो जाएगा पाँच ए प्लस छः। ये यहाँ तक तो आप लोग समझ गए होंगे। इसके आगे हम देखते हैं यहाँ पर, अब देखिए ये हो गया। अब यहाँ पर देखिए ये पाँच ए प्लस छः, पाँच ए प्लस छः कॉमन है तो इसको कॉमन ले लेंगे तो हमारा दूसरे कोष्टक में आ जाएगा ए माइनस वन। अब इस ये यहाँ तक आ गया होगा। इसके बाद हम कोष्टक को, कोष्टक को ओपन कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा जो है तीन, तीन कोष्टक में पाँच ए प्लस छः इंटू ए माइनस वन। यहाँ तक तो आप लोग समझ गए होंगे। अब ए बराबर हम क्या माने थे, एक्स स्क्वायर माने थे, तो अब एक्स स्क्वायर ए बराबर एक्स स्क्वायर रख देंगे तो हमारा हो जाएगा तीन पाँच एक्स स्क्वायर प्लस छः और एक्स स्क्वायर माइनस वन। अब देखिए ये एक्स स्क्वायर माइनस वन जो है इसको ऐसे भी लिख सकते हैं x square minus A square, मतलब A, A square minus B square के रूप में लिखा है। और A square minus B square का फार्मूला आप लोगों को पता होगा क्या होता है, एक कोष्टक में ए प्लस बी और एक कोष्टक में होता है ए माइनस बी, ये तो होता है। तो अगर उस फार्मूले पर इसको रखेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसके स्थान पर, इसके स्थान पर एक्स प्लस वन हो जाएगा, एक जगह एक्स माइनस वन हो जाएगा, तो ये हमारा दोस्तों आ जाएगा आंसर। ये आप लोग समझ गए होंगे, यहाँ तक समझ गए आप लोग, यहाँ तक देखिए आप लोग समझ गए होंगे। तो आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस को। क्वेश्चन नंबर दस हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर दस है चालीस पी घाते तीन प्लस सोलह पी क्यू, पी की घाते तीन क्यू माइनस दो पी की घाते तीन क्यू स्क्वायर, ये हमको हल करना है। अब देखिए यहाँ पर देखिए क्या दिया हमारा चालीस पी क्यू। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ हमको कॉमन दिख रहा होगा, यहाँ पी की घाते तीन यहाँ दिख रहा है, पी की घात तीन यहाँ दिख रहा है और पी की घात यहाँ तीन, तीन यहाँ दिख रहा है, यहाँ तक तो दिख रहा है, समझ में आ रहा है सबको। अब यहाँ देखिए पी की घात तीन आपको दिखा, यहाँ भी पी की घात तीन आपको दिखा, यहाँ भी आपको दिखा पी की घात तीन। अब सब में इसे क्या करेंगे, पी की घात तीन बाहर ले लें, कॉमन ले लेंगे। अगर कॉमन ले लेंगे तो हमारे यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर बच जाएगा सिर्फ चालीस। अब देखिए जैसे अगर हम पी की घात तीन कॉमन ले लें तो हमारे यहाँ चालीस बच जाएगा सिर्फ, ये चालीस हम लिख दिए। यहाँ पर हमारा बच जाएगा सोलह और क्यू बच जाएगा, तो सोलह क्यू यहाँ लिख दिए। यहाँ पर हो जाएगा माइनस, माइनस दो हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पी की घात, यहाँ पर हमारा बचेगा क्यू स्क्वायर। ये तो समझ गए होंगे यहाँ कैसे आया। इसके आगे देखते हैं हम कैसे कैसे करते हैं। हाँ तो हमारा क्या है, पी की घात तीन था, ये हो गया। अब देखिए इसको क्या करेंगे, इसको पहले स्क्वायर वाला लिखते हैं, दो घात वाला, फिर एक घात वाला, फिर बिना घात वाला। इसे होता है ना हमारा A X square plus B X plus C. इसको हमने आप, आपको पढ़ाया कि पहले क्या लिखेंगे, दो घात वाला, फिर एक घात वाला, फिर बिना घात वाला लिख देंगे, X square plus B X plus C के रूप में लिख देंगे। अब इतना लिखने के बाद देखिए, अब देखिए यहाँ पर हमको दो आ रहा, माइनस दो। कुछ लोग यहाँ पर गलती कर देंगे, तो गलती करने के लिए हम इसको क्वेश्चन आसान बनाने के लिए क्या किए हैं, यहाँ से माइनस कॉमन ले लीजिए। अगर माइनस कॉमन ले लीजिए तो चिन्ह बदल जाएगा, जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा। तो यहाँ दो था तो यहाँ प्लस दो, माइनस दो था तो प्लस दो हो गया, और यहाँ पर प्लस था, यहाँ पर प्लस था तो यहाँ पर हो गया माइनस, यहाँ पर प्लस प्लस है प्लस तो यहाँ पर हो गया माइनस। अब इतना इतना आप तो समझ में आया होगा। और देखिए, अब देखिए यहाँ पर दो कॉमन हो जाएगा, यहाँ पर भी दो कॉमन हो जाएगा, यहाँ पर भी दो, क्योंकि यहाँ पर दो, दो, ये देखिए दो यहाँ पर कॉमन हो जाएगा और दो यहाँ पर, दो यहाँ पर कॉमन हो जाएगा सब में। तो हमारा क्या बचेगा यहाँ पर, यहाँ पर हमारा बच जाएगा, देखिए यहाँ पर दो, सॉरी दोस्तों यहाँ रहेगा आठ क्यू, यहाँ पर क्या हो जाएगा आठ क्यू, यहाँ two P square, two P cube common हो जाएगा तो क्या हो जाएगा क्यू स्क्वायर माइनस आठ क्यू माइनस बीस। अब देखिए आगे हम इसको कर लेते हैं, आगे हमारा क्या है, आइए आगे देख लेते हैं आगे हमारा क्या था। अब देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों यहाँ पर क्योंकि कुछ कुछ एरर हो गया है, किस लिए, क्योंकि हमने यहाँ पर क्या मान लिया है कि क्यू मान लिया है और क्वेश्चन को लिखने में प्रॉब्लम हो गई है। यहाँ जहाँ आठ क्यू होना चाहिए वहाँ पर हमने क्या मान लिया है क्यू। तो इसको आप, इसको आप, इसको, इसको आप जो है मत देखिए, इधर हम बता रहे हैं आपको कैसे करना है। तो कैसे करना है देखिए, यहाँ पर आपका क्या था, माइनस माइनस दो पी की घात तीन था दोस्तों, और यहाँ पर क्या था क्यू स्क्वायर माइनस आठ क्यू माइनस बीस, ये था आपको। अब देखिए इस बीस को तोड़ेंगे आप, इस, इसको मत देखिए क्योंकि यहाँ थोड़ा सा कमी हो गई, यहाँ पर पाँच, यहाँ पर एक मान लिया गया और पाँच और चार मान के हल कर दिया क्वेश्चन को। अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर आपका बीस है तो आठ को तोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, क्यू यहाँ पर तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, क्यू स्क्वायर माइनस कोष्टक में हमारा हो जाएगा दस माइनस दो क्यू माइनस बीस, ये हो जाएगा आपका, यहाँ तक तो हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर इतना हो जाएगा, तो अगर देखेंगे यहाँ तो हो जाएगा क्यू स्क्वायर माइनस दस क्यू माइनस माइनस इस माइनस का गुणा यहाँ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस दो क्यू माइनस बीस, ये तो आप समझ समझ गए होंगे। अब यहाँ से एक एक का जोड़ा, यहाँ से एक का इसका जोड़ा और इसका जोड़ा बना लेंगे अगर, और हमारा जो यहाँ पर माइनस माइनस दो पी क्यूब था, इसको हम ऐसे लिख देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, इसको ऐसे लिख देंगे तो इसको ऐसे लिख देंगे और यहाँ पर भी ऐसे लिख देंगे, तो यहाँ पर इसको कोष्टक में कर देंगे इसको। तो अब देखिए हमारा क्या आया था, माइनस दो पी क्यूब था, इसके बाद हमारा आया था क्यू स्क्वायर माइनस दस क्यू, इसके बाद था माइनस माइनस नहीं सॉरी दोस्तों प्लस था दो क्यू माइनस बीस, ये था। अब देखिए यहाँ पर क्या था, इसको बराबर करके यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, दो पी क्यूब, अब यहाँ पर देखिए क्या कॉमन, इन दोनों में क्या कॉमन होगा, क्यू कॉमन होगा, तो हो जाएगा, बड़ा कोष्टक लगा देंगे क्यू माइनस दस और यहाँ पर प्लस दो कॉमन हो जाएगा तो हमारा हो जाएगा क्यू माइनस दस, यहाँ तक समझ गए होंगे, ठीक। अब देखिए यहाँ पर क्या है, माइन बराबर माइनस दो पी क्यू पहले से दिया है। अब देखिए कोष्टक में क्या हो जाएगा हमारा, हो जाएगा क्यू माइनस दस को कॉमन ले लेंगे तो हमारा बच जाएगा एक कोष्टक में क्यू प्लस टू। ये दोस्तों आप लोगों को समझ गए होंगे। यहाँ पर क्या कमी हो गई है, यहाँ पर जो क्वेश्चन यहाँ पर जो लिखना था, जैसे ये देखिए आपका आंसर आएगा, ये ये एग्जैक्ट आंसर आएगा। ये जो लिखना था दोस्तों, यहाँ कमी क्या हो गई है, यहाँ पर लिखना था हमारा पी का क्यूब माइनस, सॉरी दोस्तों, क्यू का क्यूब माइनस एट क्यू और माइनस बीस, और यहाँ पर क्या लिखा गया है, क्यू स्क्वायर, क्यू सॉरी दोस्तों Q square, Q square minus और क्यू माइनस बीस हो गया। इसको चार और पाँच मान के सॉल्व कर लिया है, ये थोड़ा यहाँ पर एरर आ गया है इस क्वेश्चन में। यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसको, इसको अपन देखिएगा। आइए हम आगे देखते हैं, आगे हमको क्या करना है, पूर्ण वर्ग बनाकर गुणनखंड करना है दोस्तों। इसको हम पढ़ लेते हैं बहुत अच्छे तरह से, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ काफ़ी लोगों को नहीं आता है। तो देखिए कैसे आपको पूर्ण वर्ग बना के गुणनखंड करना है, पूर्ण वर्ग बनाकर गुणनखंड करना। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, x square minus eight x plus पंद्रह, इसको है लिखा है एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस पंद्रह को पूर्ण वर्ग बनाकर गुणनखंड करने के लिए एक्स स्क्वायर, एक्स का गुणांक, देखिए एक्स का गुणांक बटे दो का होल स्क्वायर को जोड़ते व घटाते हैं। मतलब अब देखिए इसका हमको क्या बनाना है, गुणनखंड बनाना है, किससे, पूर्ण वर्ग से। यहाँ देखिए किससे बनाना है, पूर्ण वर्ग से बनाना है। तो यक्स का गुणांक हमारा क्या है, आठ है, आठ का क्या करेंगे, आठ बटे दो का होल स्क्वायर करेंगे। ठीक दोस्तों, तो अब देखिए यक्स का गुणांक, यक्स का गुणांक बटे दो का होल स्क्वायर कर लेंगे, यहाँ तक समझ गए होंगे। अब यक्स का गुणांक बटे दो का होल स्क्वायर करेंगे तो यक्स का गुणांक अभी हम देखें कितना था, आठ था, यक्स का गुणांक कितना था, आठ था, तो हमारा क्या हो जाएगा आठ बटे दो का होल स्क्वायर, आठ बटे दो बराबर चार का स्क्वायर और चार का स्क्वायर बराबर सोलह। अब देखिए क्या करेंगे, हमारे जो समीकरण दिया था, जो हमारा दिया था उसमें हम कितना जोड़ेंगे, सोलह जोड़ेंगे और सोलह घटा देंगे। हमारा क्या हो जाएगा, आ यक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस सोलह, फिर माइनस सोलह और प्लस पंद्रह, ये हम कर देंगे क्योंकि हमारा पंद्रह पहले से दिया था। तो यहाँ देखिए ये सोलह जोड़ दिए और सोलह वहीं पर घटा दिए हैं, दोनों काम कर दिए हैं। अब इसको अगर देखेंगे तो यहाँ पर ये देखिए हमारा क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस आठ एक्स माइनस आठ एक्स प्लस पंद्रह, और इसको हल करेंगे हमारा आ जाएगा एक आ जाएगा। अब इसके बाद जब इसको हल करेंगे, देखिए यहाँ पर यक्स स्क्वायर माइनस दो गुणे चार गुणे यक्स गुणे चार स्क्वायर, ये देखिए A square minus two A B plus B square दिख रहा है, और देखिए ये हमारा एक है, तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर दिख रहा है, तो मतलब यक्स माइनस चार का होल स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ एक स्क्वायर। अब देखिए अगर इन दोनों को इसको हम ए मान लें, ए मान लें ए स्क्वायर और इसको मान लें बी स्क्वायर, तो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर के रूप में दिख रहा है, देखिए दिख रहा है। अब इसको ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर के रूप में दिख रहा है, तो हमारा क्या हो जाएगा कोष्टक में, एक कोष्टक हो जाएगा ए प्लस बी, तो यक्स माइनस चार प्लस एक, एक कोष्टक कोष्टक में हो जाएगा, दूसरे कोष्टक में क्या हो जाएगा यक्स माइनस चार माइनस एक। यहाँ तक तो समझ गए होंगे। अब इस कोष्टक को अगर हम ओपन कर देंगे तो हमारा हो जाएगा एक्स माइनस चार प्लस एक, दूसरे में हो जाएगा एक्स माइनस चार माइनस एक। अब अगर इसको और आगे हल कर लेंगे तो हमारा हो जाएगा एक कोष्टक में यक्स माइनस तीन, दूसरे कोष्टक में हो जाएगा एक्स प्लस एक्स माइनस पाँच, क्योंकि यहाँ पर देखिए जोड़ेंगे तो वहाँ पर तीन आ जाएगा, यहाँ पर जोड़ेंगे तो पाँच आ जाएगा। उम्मीद है दोस्तों आप लोग इसको समझ गए होंगे। आइए हम आज देखते हैं आगे। अब देखिए ये हमारा गुणनखंड लगभग जो है कंप्लीट हो गया है। ठीक दोस्तों, तो ये हमारा जो विविध क्वेश्चन है उसको हम आपको नेक्स्ट वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।